Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारा 10th स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का पार्ट टू सब्जेक्ट का हमारा जो चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है chapter number seven introduction to microbiology. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर सिक्स आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। एंड साथ ही में आज का जो लेक्चर नंबर सिक्स है इस पर्टिकुलर चैप्टर का आखिरी लेक्चर होने वाला है, यानी कि फाइनली हमारा जो चैप्टर चल रहा है बहुत दिनों से, जिसका नाम है Introduction to Micro Biology, आज हो जाएगा टोटली कंप्लीट। तो इसके कुछ टॉपिक्स रह गए, आज कवर करा देंगे इसको एंड टोटली हमारा चैप्टर को खत्म कर देंगे। तो सबसे पहला चीज जो टॉपिक हमें पढ़ना है वो है सीवेज मैनेजमेंट। ठीक है दोस्तों, तो वी नो दैट कि सीवेज का मतलब होता है गटर, नाला, ये सब हम लोग बोलते हैं, जो गंदगी होती है, जो फ्लो होती है, उसको हम लोग सीवेज बोलती है बोलते हैं। ठीक है, तो उसको हम लोग कैसे मैनेज कर सकते हैं, तो बहुत सारी फैक्टर्स होती है इसमें। जनरली अगर हम बात करें कि जो रूरल एरियाज होते हैं, यानी कि जो विलेज एरियाज जो होते हैं, उसमें जो डोमेस्टिक वेस्ट जो आता है उसको हम लोग कैसे डिस्पोज कर सकते हैं, या तो उसको हम लोग डिस्पोज कर सकते हैं बाय सॉइल। ठीक है ना, अगर आसपास कोई मिट्टी वगैरह होती है तो हम लोग उसको सीधा डंप कर देते हैं। आपने देखा होगा गाँव वगैरह के साइड में कि लोग अक्सर क्या करते हैं कि जो भी कचरा बाहर निकल के आता है उसको सीधा सीधा कोई जो सीवेज होते हैं, जो नाले वगैरह जो होते हैं, जो गटर वगैरह होते हैं, वो सीधा सीधा कोई भी सॉइल के ऊपर सीधा डिस्पोज कर दिया जाता है। डायरेक्टली नाले के थ्रू आता है, वो किधर ना किधर वो जमीन के ऊपर, किधर ना किधर मिट्टी के ऊपर वो गिर रहा होता है। ठीक है, या तो उसका इस्तेमाल करके, डोमेस्टिक सीवेज का इस्तेमाल करके बायोगैस प्लांट में डाला जाता है for production of the biogas. ठीक है, तो ये चीज़ किया जाता है। बट ये तो बात हो गई रूरल एरियाज की, यानी कि जो गांव साइड होते हैं, जो विलेज एरियाज होते हैं उसकी बात हो गई। लेकिन जो शहर वाले इलाके होते हैं, ठीक है ना, सिटीज़ की अगर हम बात करें तो वहां पे जो कचरा, नाला, जो गटर होते हैं, सीवेज जो होते हैं, उसको यहाँ पे एक प्रोसेसिंग यूनिट के थ्रू यहाँ पे कैरी किया जाता है, ताकि उसको प्रॉपर तरीके से डिस्पोज किया जा सके एंड उसको माइक्रोबियल प्रोसेस से भी गुजारा जाता है, यानी कि उसके अंदर के जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स वगैरह जो है उसके हेल्प से वो प्रोसेस से गुजारा जाता है, ताकि उसका ट्रीटमेंट किया जा सके, उसको ठीक किया जा सके। एंड साथ ही में ये जो माइक्रोब्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, it destroy the pathogens of cholera, typhoid etcetera. क्योंकि आपको पता है कि जो मेन डिसीज जो होती है, जैसे कि टाइफाइड, कॉलरा, जॉन्डिस एंड बाकी जो चीज़ें होती है, डिसेंट्री वगैरह, ये कॉमनली जो डिसीज होती हैं ये किस वजह से होती है, बिकॉज ऑफ माइक्रोब्स जो कि प्रेजेंट होते हैं नॉर्मली सीवेज के अंदर, जो गटर नाले में वगैरह के आसपास जो लोग रहते हैं। और आजकल हमारे आप देखोगे तो ऐसे एरियाज़ बहुत सारे देखने मिलेंगे आपको जहाँ पे झोपड़पट्टी वगैरह होती है, स्लम एरियाज़ जहाँ पे ज़्यादा देखने मिलते हैं, तो वहाँ पे आप देखोगे तो गटर भी सामने बह रहा होता है, पूरा नाला होता है, गंदगी होता है और लोग उधर पे ही आसपास रहने के लिए मजबूर होते हैं। तो उनके लिए अगर बात किया जाए तो उनको सबसे ज़्यादा खतरा होता है इन बीमारियों से। तो वो बीमारियों को ठीक करने के लिए उसमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं दोस्तों, उसको एक तरीके से डिस्ट्रॉय किया जाता है ताकि कॉलेरा, टाइफाइड ऐसे टाइप की बीमारी जो है ना हो। एंड ये जो सीवेज के अंदर जो बैक्टीरियाज, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं, उसका ट्रीटमेंट जब किया जाता है तो उसके वजह से रिलीज होता है एक गैस जिसका नाम है मीथेन, और साथ ही में कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है रिलीज किया जाता है by the decomposition of the carbon compounds. इसके अंदर जब रिएक्शन होता है उनका, तो कार्बन कंपाउंड्स की वजह से ये जो गैसेस की मैंने बात की है वो रिलीज होती है, ठीक है। और साथ में बात करें कि जो कचरा बच जाता है, ये जब जो ट्रीटमेंट जब होता है उसके बाद भी जो कचरा बच जाता है, जो स्लज बच जाता है, वो सेटल हो जाता है नीचे की तरफ, यानी कि जो कंटेनर होता है, जो प्लांट्स होते हैं उसके अंदर क्या हो जाता है, वो सेटल हो जाता है, नीचे की तरफ सेटल हो जाता है ये प्रोसेस में, एंड उसको हम लोग यूटिलाइज कर सकते हैं एज ए नेचुरल फर्टिलाइजर। जैसे कि आपको मैन्योर और कंपोस्ट के बारे में तो पता होगा ही दोस्तों, तो ये जो मैन्योर या फिर कंपोस्ट की बात करें, इसका इस्तेमाल किया जाता है for a agricultural purpose, domestic purpose के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। एंड साथ ही में ये जो पानी होता है, ये जो पानी है उसको रिलीज किया जाता है आफ्टर द माइक्रोबियल ट्रीटमेंट, जब भी वो हमारे लिए इन्वायरमेंटली सेफ हो जाए। तो ये जो पानी उसमें से निकलता है उसको हम लोग हमारे आ, कुछ भी लाइक प्लांट्स को पानी देने के लिए देते हैं ना, हम लोग वाटरिंग करते हैं गार्डन्स में पानी देने के लिए, तो वो पानी सेफ होता है, इन्वायरमेंटली सेफ होता है, तो उसको हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों हमारा सीवेज मैनेजमेंट। इस तरह से आप सीवेज को मैनेज कर सकते हो। क्लियर है। अब नेक्स्ट टॉपिक की बात करेंगे तो एक और बहुत बेहतरीन टॉपिक है जिसका नाम है क्लीन टेक्नोलॉजी, यानी कि कुछ ऐसे टेक्नोलॉजी होते हैं जिसका इस्तेमाल हम कुछ क्लीनिंग पर्पज के लिए करते हैं। तो किस प्रकार उसको क्लीन करने के लिए हेल्प करते हैं, नॉर्मली हमारा सीवेज हो गया या फिर जो भी चीज़ें हैं इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो जैसे कि आपको पता है कि कुछ टाइम ऐसा होता है, कभी-कभी ऐसा होता है कि जहां पे पेट्रोल वगैरह का माइनिंग होता है, जैसे कि आपको पता है शिप्स वगैरह के जहाँ पे समुंदर वगैरह के अंदर क्या होता है, माइनिंग्स वगैरह होते हैं, जहाँ से क्रूड ऑयल हो गया, पेट्रोलियम्स प्रोडक्ट हो गए, ये निकाला जाता है। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ लीकेज होने के कारण जो पेट्रोलियम्स होते हैं, जो ऑयल्स होते हैं, वो स्पिल हो जाते हैं एंड पूरे के पूरे ओशंस में और समंदर में क्या हो जाते हैं, फैल जाते हैं। एंड बिकॉज ऑफ दिस ये बहुत ज़्यादा जानलेवा हो जाता है, फैटल हो जाते हैं, जहरीलापन पूरे एक्वेटिक में फैल जाते हैं। यानी कि जो भी पानी रहेगा, लेट सपोज एक समंदर है, वहाँ पर खुदाई चल रही है पाइपलाइन के थ्रू एंड वहाँ से क्रूड ऑयल को निकाला जा रहा है, लेकिन कभी कुछ टेक्नोलॉजिकल एरर आ गया, कुछ पाइप में लीकेज हो गया, तो पूरा का पूरा जो क्रूड ऑयल होता है वो समुंदर के अंदर फैल जाता है, लीक हो जाता है। तो और वो एक तरीके से जहर ही होता है, क्योंकि नॉर्मली अगर वो समंदर में फैल गया और उसको हमारे एक्वेटिक प्लांट्स या फिर एक्वेटिक एनिमल्स जो होते हैं, खास करके जो फिशेस वगैरह होते हैं, और उसको कंज्यूम करते हैं, तो वो लोग वहाँ पे जिंदा नहीं रह पाएंगे। बिकॉज ऑफ दैट जानलेवा हो सकता है, फेटल होता है, टॉक्सिक होता है जितने भी एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके लिए। एंड ये बड़ी आसानी से रिमूव भी नहीं होता, it is very difficult to remove this kind of oil, ठीक है ना। ये जो ऑयल जो स्पिल हो जाता है ओशियंस में, समंदर वगैरह में, तो इसको निकालना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि खुद ही आप देख सकते हो, जैसे कि आप एक ग्लास में पानी ले लो और उसमें ऑयल डाल दो और दोनों को सेपरेट करने की कोशिश करो, तो बहुत डिफिकल्टी से वो दोनों सेपरेट हो जाएंगे। तो सेम इसी प्रकार से अगर समंदर वगैरह में क्रूड ऑयल या फिर पेट्रोलियम जब लीक हो जाता है, स्पॉइल हो जाता है, तो उसको सेपरेट करना बहुत ज़्यादा, रिमूव करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। तो इसके लिए क्या कर सकते हैं, नॉर्मल हमारा जो मैकेनिकल मेथड्स होता है उससे तो हम लोग रिमूव नहीं कर सकते, कोई भी मशीन्स वगैरह के हेल्प से हम लोग रिमूव नहीं कर सकते। तो उसके लिए हमारे पास बायोलॉजी में यानी कि बायोटेक्नोलॉजी में भी इसका उपाय है। जैसे कि कुछ बैक्टीरियाज होते हैं जिसका नाम है सुडोमोनस एसपीपी। ये कुछ ऐसे बैक्टीरियाज होते हैं जिनके पास कैपेबिलिटी होती है कि to remove the hydrocarbon from the ocean, यानी कि ओशन के अंदर रह के वो क्या करते हैं, जितने भी हाइड्रोकार्बन चीज़ें होती है, जैसे कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हो गया, इवन ऑयल्स वगैरह हो गए, ये सब क्या होते हैं, हाइड्रोकार्बन के प्रोडक्ट्स होते हैं। तो इसको वो क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं, उसको खा सकते हैं, क्योंकि कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म बैक्टीरिया होते हैं जो उसको कंज्यूम करने के लिए ही बने हुए हैं, तो उसको वो कंज्यूम कर लेते हैं। और बहुत सारे जब तादाद में ऐसे कुछ बैक्टीरिया जब रहेंगे समंदर के अंदर या फिर ओशन के अंदर, तो वो जितने भी हाइड्रोकार्बन्स अगर ओशन में है उसको वो खा के खत्म कर सकते हैं और उसको टोटली रिमूव कर सकते हैं। और इसी तरह से हमारा जो ओशंस होता है, जो समंदर होता है, वो क्लीन हो सकता है, ठीक है। और कुछ पॉइंट्स के बारे में चर्चा करेंगे कि ये जो बैक्टीरिया होता है ये तो यूज़ किया जाता है ताकि हमारा जो ऑयल स्पिल हुआ है, ठीक है ना, जो ऑयल वगैरह समंदर में गया है, पानी में गया है, उसको रिमूव किया जा सके। हेंस इसी के लिए ये जो टाइप के बैक्टीरिया होते हैं ना, इसको कहा जाता है हाइड्रोकार्बोनोक्लास्टिक बैक्टीरिया। क्या बोलते हैं इसको? हाइड्रोकार्बोनोक्लास्टिक बैक्टीरिया, जिसको एचसीबी के नाम से भी जाना जाता है, जैसे कि आप देख सकते हो। क्लियर है दोस्तों? तो ये तो बात हो गई ओशन के अंदर जब ऑयल स्पिल वगैरह होगा तो एचसीबी बैक्टीरियाज के थ्रू हम लोग निकाल सकते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि प्लास्टिक बॉटल्स भी आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग प्लास्टिक बॉटल्स वगैरह जो होते हैं वो समंदर में, नदियों में, पानी में पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये ओशंस में, सी में ये सभी चीज़ पाए जाते हैं। और खास करके जो प्लास्टिक बॉटल्स जो होते हैं ना, ये किससे बनता है? पीईटी से बनता है, यानी कि पॉलीइथिलीन टेरिफ्टालेट पॉलिस्टर नाम का पीईटी, इसको शॉर्ट फॉर्म बोलते हैं, तो आप पीईटी के तौर पे याद रख सकते हो, लेकिन फुल फॉर्म भी आपको याद रखना पड़ेगा। क्या होता है? पॉलीइथाइलिन टेरिफ्थालेट पॉलिस्टर। तो ये जो प्लास्टिक बॉटल्स है वो ये से केमिकल सब्सटेंस से बनते हैं। और ऑलमोस्ट अगर देखा जाए तो समंदर वगैरह में भी तो आपको बॉटल्स वगैरह, प्लास्टिक बॉटल्स वगैरह दिखाई देते हैं, लेकिन साथ ही में आप देखोगे अर्बन जो वेस्ट होता है, यानी कि जो शहर, शहर वाले इलाके में जो कूड़ा कचरा जो होता है वो नॉर्मली उसमें प्लास्टिक का कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि लोग पानी पीते हैं प्लास्टिक बॉटल से, बिस्लेरी बॉटल से, ऐसे बहुत सारी चीज़ों से पीते हैं, उसको डंप कर देते हैं कहीं भी। तो हमें जिम्मेदार बनना पड़ेगा कि उसको हम प्रॉपर डस्टबिन में फेंके ताकि डिस्पोज हो सके। लेकिन बहुत सारे लोग अभी भी लापरवाह है तो उसको कहीं भी, भी फेंक देते हैं, लेकिन ये अर्बन गार्बेज में आ जाता है। तो इसको डिकम्पोज करने के लिए तो कुछ ऐसे, जैसे कि हमने अभी ऑयल स्पिल का बैक्टीरिया देखा जो डिकम्पोज करने में हेल्प करता है, तो सेम प्लास्टिक को भी पीईटी जो ये केमिकल सब्सटेंस है इसको भी डिकम्पोज करने के लिए कुछ माइक्रोब्स प्रेजेंट है जिसका नाम है वाइब्रियो इडियोनेला सेकियनेसिस। ये कुछ ऐसे माइक्रोब्स है जो डिकम्पोज कर सकते हैं पीईटी को, यानी कि जो हमारा पॉलीथीन टेट्राफ्लालेट पॉलिस्टर जो था इसको वो डिकम्पोज कर सकते हैं। और ऐसे ही कुछ स्पेसीज होते हैं फंगस के कैटेगरी के, फंगस के कैटेगरी के भी कुछ स्पेसीज होते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं एक्टिनोमाइसिटीज या फिर स्ट्रेप्टोमाइसिस हो गया, नोकार्डिया हो गया। इनके पास भी एक एबिलिटी होती है ताकि वो रबर जैसे कुछ ऐसे गार्बेज में जो होते हैं, रबर रिलेटेड जो भी आइटम्स होते हैं, जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं, जो रबर से बने हुए हैं, इसको वो डिकम्पोज कर सकते हैं। यानी कि प्लास्टिक को डिकम्पोज करने के लिए ये कुछ बैक्टीरिया है और वही रबर को डिकम्पोज करने के लिए ये कुछ बैक्टीरियाज यानी कि फंगस इसमें होते हैं। और साथ ही में कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जैसे कि एसिडोफिलम एसपीपी और एसिडोबैसिलस फेरोडॉक्सिन्स, ये कुछ ऐसे होते हैं जो सॉइल के अंदर जो पॉल्यूशन होता है ना उसको कंट्रोल करते हैं, जो कि एसिड रेन की वजह से होता है। क्योंकि क्या होता है ना, कभी-कभी एसिड रेन जब गिरता है तो वो जमीन के ऊपर गिरता है तो सॉइल का फर्टिलिटी वो खराब कर सकता है। तो सॉइल का फर्टिलिटी जब खराब हो जाएगा तो उसके ऊपर एग्रीकल्चर नहीं किया जा सकता या फिर बहुत ही ना के बराबर किया जा सकता है। तो इसके लिए कंट्रोल करने के लिए कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं एसिडोफाइलम एसपीपी एंड एसिडोबैसिलस फेरोडॉक्सिनेंस, ये जो है सॉइल के अंदर रिलीज की जाती हैं, सो दैट वो क्या कर सकते हैं, कि एसिड रेन का जो भी कंस्टिट्यूएंट सॉइल में आया है उसको वो एब्जॉर्ब करके खत्म कर सकें एंड वो जो सॉइल होगा वो एग्रीकल्चर पर्पस के लिए बहुत ही बेस्ट साबित हो सकता है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हमारे अगले टॉपिक की तरफ जिसका नाम है माइक्रोब्स एंड फार्मिंग, यानी कि जो हमारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स एंड फार्मिंग, इससे क्या लेना देना है इसका, ये हम लोग को देखना है। तो सबसे पहला टॉपिक है इसमें माइक्रोबियल इनोक्यूलेंट्स, ठीक है। तो माइक्रोबियल इनोक्यूलेंट्स की अगर हम बात करें, कुछ माइक्रोब्स ऐसे होते हैं जिसके पास इनोक्यूलेंट्स जो होते हैं वो प्रोड्यूस करते हैं प्रोसेस के टाइम, फर्मेंटेशन के प्रोसेस के टाइम यहाँ पे प्रोड्यूस होते हैं, जो कि स्प्रे किया जाता है सीड्स के ऊपर, कुछ बीज वगैरह पे स्प्रे किया जाता है। एंड साथ ही में जब, अ, सो करते हैं, यानी कि जब प्लविंग होता है, जब हम लोग बीज, अ, बोते हैं एग्रीकल्चर करने के टाइम, खेती करने के टाइम जब सीड डालते हैं खेतों में, उसके पहले ही स्प्रे कर दिया जाता है। एंड कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ सीड और प्लांट्स के ऊपर डायरेक्टली स्प्रे किया जाता है। तो ये जो माइक्रोब्स जो होते हैं ना इनोक्यूलेंट्स के, ये हेल्प करते हैं प्लांट को ग्रो करने के लिए और उसके अंदर सप्लाई करते हैं न्यूट्रिएंट्स को, जो भी उसको एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो उसके लिए अच्छे होते हैं, ऐसे, अ, न्यूट्रिएंट्स को वहाँ पे सप्लाई करते हैं। एंड साथ ही में वो रिमूव करते हैं quality of the vegetarian food. तो जो भी वेजिटेरियन फूड है, यानी कि जो वेजिटेबल्स ग्रो होता है या फिर जो भी कुछ ऐसे फूड होते हैं, दाल चावल गेहूँ, ये जितने भी एग्रीकल्चरल क्रॉप्स होते हैं, इसकी क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों को ही इंप्रूव करने में काफ़ी मदद करता है ये माइक्रोबियल इनोक्यूलेंट्स। तो अगर बात करें फ्लूरो एसिटामाइड हो गया, कुछ ऐसे केमिकल्स जो होते हैं जो सॉइल में मिक्स किया जाता है ताकि जो केमिकल पेस्टिसाइड जो होते हैं ना उसका, अ, असर जो है कम कर सके एग्रीकल्चर के टाइम और उसको अच्छे से एनहांस कर सके। एंड साथ ही में ये जो होता है बहुत सारी डिसीज को भी यहाँ पे क्या करता है, कॉज करता है, क्योंकि अगर हम नॉर्मल हम लोग केमिकल फर्टिलाइजर का जब यूज़ करते हैं तो उसकी वजह से बहुत सारी बीमारियाँ हो सकती है। आपको पता ही होगा आज के डेट में हम हर लोग जो है मना करते हैं कि आपको एक्सेसिव केमिकल फर्टिलाइजर्स नहीं यूज़ करना है, बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, नेचुरल के ऊपर ज़्यादा फोकस रहोगे तो उसकी वजह से बहुत सारी बीमारियाँ होती है पेस्टिसाइड्स की वजह से एंड सॉइल भी डिस्ट्रॉय हो जाता है। तो उसके लिए यहाँ पे माइक्रोब्स का इस्तेमाल किया जाता है फॉर ट्रीटमेंट। तो इसी के लिए उसके जगह पे नॉर्मल केमिकल पेस्टिसाइड्स के जगह पे बायो इंसेक्टिसाइड्स का आप इस्तेमाल कर सकते हो, जिसमें कुछ बैक्टीरियल एंड फंगल टॉक्सिन्स जो है वो, अ, पेस्ट के ऊपर, पैथोजेंस के ऊपर छिड़काव किए जाते हैं और वो डिस्ट्रॉय कर देते हैं। जैसे कि केमिकल का यूज़ करने के बजाय हम लोग कुछ बैक्टीरिया से बना हुआ, फंगस से बना हुआ कुछ ऐसे इंसेक्टिसाइड जो है छिड़क सकते हैं, तो उसके वजह से जो नॉर्मल पेस्ट और पैथोजेंस जो होते हैं वो डिस्ट्रॉय हो सकते हैं। एंड ये इंसेक्ट के लिए भी टॉक्सिक होते हैं, जहरीले होते हैं अगर वो प्लांट्स के थ्रू अगर वो लोग कंज्यूम करने की कोशिश करेंगे तो। एंड कुछ स्पेसीज फंगस के भी ऐसे होते हैं और वायरस के होते हैं, वो भी एज ए पेस्टिसाइड जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसी के लिए इसको बायो इंसेक्टिसाइड कहा है, क्योंकि ये केमिकल से नहीं बने, ये नेचुरल चीज़ से बने हैं, या तो वो प्लांट से बन रहे, वायरस से बन रहे, फंगस से बन रहे हैं, बैक्टीरिया से बन रहे हैं, इसके लिए इसका नाम बायो इंसेक्टिसाइड है। और एक एग्जाम्पल है उसका स्पिनोसैड, जो कि एक बाय प्रोडक्ट है, फर्मेंटेशन करने के दौरान बनता है। तो ये बायो पेस्टिसाइड का वन ऑफ द एग्जाम्पल है। तो आपको अगर कोई पूछता है write down the bio insecticide example, तो आप लिख सकते हो spinosad is an example of bio insecticide. Clear है दोस्तों? तो यही था दोस्तों हमारा बायो इंसेक्टिसाइड एंड हमारा एग्रीकल्चरल फार्मिंग और माइक्रोबियल फार्मिंग का टॉपिक। तो उम्मीद करता हूँ कि ये आपको समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, हमारा ये जो टॉपिक है ये भी खत्म होता है। साथ ही में हमारा जो चैप्टर है जिसका नाम है Introduction to Micro Biology, ये भी होता है फाइनली कंप्लीट। तो thank you so much for watching our this video and उम्मीद करता हूँ कि हमारा जितने भी टॉपिक्स कवर हुए हैं इस चैप्टर के अंदर, ये आपको टोटली समझ में आ गया हो। तो ये वीडियो एंड ये चैप्टर आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताना है और अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है। जल्द हाजिर होंगे आपके सामने हम एक और नए lecture video के साथ और उसमें आपके सामने नए चैप्टर्स की शुरुआत करेंगे। तो आज के लिए इतना ही है। फटाफट से वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग को, फटाफट से शेयर करो दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.